नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल मूव ऑन Study में। आज मैं आप लोगों के सामने bed semester two bed semester two के लिए learning and teaching learning and teaching जो कि vinoba Bhave University यानी V B U Vinoba Bhave University के द्वारा जो previous year question जो पूछा गया था फ्रेंड्स, उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन होगा कुल जो पेपर होगा आप लोग कुल एटी मार्क्स का एग्जाम होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। कुल तीन सेक्शन में एग्जाम होगा, ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी। ग्रुप ए में फ्रेंड्स सभी ऑब्जेक्टिव होंगे जो कि दो नंबर के एग्जाम होंगे, दो नंबर के प्रश्न होंगे, और ग्रुप बी फ्रेंड्स पाँच नंबर के होंगे और ग्रुप सी टेन मार्क्स के होंगे। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ ऑब्जेक्टिव किससे। पहला क्वेश्चन क्या है देखिए friends, the first psychological laboratory was established by, यानी प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला किसके द्वारा स्थापित की गई थी। तो फ्रेंड्स मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, प्रथम वैज्ञानिक प्रयोगशाला जो है ना स्विट्जरलैंड के वैज्ञानिक पेस्टोलॉजी के द्वारा स्थापित की गई। तो फ्रेंड्स इसमें ऑप्शन तो नहीं दे रहा ना, शायद नीचे होगा, पेस्टोलॉजी के द्वारा की गई थी, तो ऑप्शन है, हाँ जी बिल्कुल, तो ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा पेस्टोलॉजी। यानी कि मनोविज्ञान तथ्यों का विधेयक प्रयोग की बात सबसे पहले स्विट्जरलैंड के पेस्टोलॉजी ने शुरू किया था। क्लियर फ्रेंड्स, और इसे जो आगे बढ़ाया था ना उसके शिष्य हर्बर्ट ने बढ़ाया था। याद याद रखिए फ्रेंड्स, इसे आगे बढ़ाने का कार्य किया था पेस्टोलॉजी के शिष्य, यानी कि शिष्य जो था ना हर्बर्ट ने किया था। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा, हर्बर्ट ने किया था। क्लियर है, इसे ध्यान में आप लोग रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ। तो देखिए क्या लिख रहा, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा जो सीखने और सिखाने की प्रक्रिया का अध्ययन करती है, यह किसका कहना है। तो फ्रेंड्स ये जो कहना है यानी कि स्टेटमेंट जो है ये आप लोग आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा किसका स्टेटमेंट है ये, तो स्किनर का ये किसका है फ्रेंड्स। देखिए सबसे पहले क्या बोल रहा, शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा जो सीखने और सिखाने की प्रक्रिया का अध्ययन करती है, किसका स्टेटमेंट है। तो जी बिल्कुल फ्रेंड्स, तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन ये बोल रहा, शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा जो सीखने और सिखाने की प्रक्रिया को अध्ययन करती है, यह किसका कथन है। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा, देखिए इसका जो राइट आंसर देखिए सबसे पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ क्रो एंड का, क्रो एंड का होगा इसका आंसर। यानी क्रो एंड का ने ये कहा था मनुष्य जो है ना व्यक्ति जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभव व्यवस्थित करता, यही इसका आंसर होगा। ठीक है, क्लियर है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जन्मजात वाले बच्चे अंतर्मुखी होते हैं, जन्मजात वाले बच्चे अंतर्मुखी होते हैं, यानी प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, आप लोग को ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है फ्रेंड्स। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा फ्रेंड्स, देखिए ये ऑब्जेक्टिव वाला मैं आ रहा हूँ, देखिए लास्ट, सामाजिक अधिगम आरंभ होते हैं अलगाव से, भीड़ से, संपर्क से या दृश्य से, श्रव्य सामग्री से। तो सामाजिक अधिगम जो होते हैं फ्रेंड्स वह संपर्क से स्थापित होते हैं, यानी सबसे पहले कॉन्टैक्ट से आते हैं। कहाँ से आते हैं फ्रेंड्स, कॉन्टैक्ट से। हम लोग जितना किसी के कॉन्टैक्ट में आएंगे उतना हम लोग का सामाजिक अधिगम होगा। अधिगम यानी क्या होता है, अभ्यास, प्रयास। देखिए ध्यान दीजिएगा, अभ्यास होता है फ्रेंड्स प्रशिक्षण एवं ट्रेनिंग के द्वारा, अभ्यास, प्रशिक्षण एवं व्यवहार में जो परिवर्तन, अस्थायी परिवर्तन है उसे हम लोग बोलते हैं अधिगम। अधिगम का अर्थ सिंपल होता है सीखना। तो इतना मैंने बताने का प्रयास किया फ्रेंड्स, ठीक है। अगर अब देखिए यहाँ पे बताने जा रहा हूँ, देखिए अब देखिए ग्रुप बी का क्वेश्चन लिख रहा फ्रेंड्स, ग्रुप बी का किन्हीं पांच प्रश्नों को उत्तर दे। सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोग ग्रुप बी जो ऑब्जेक्टिव नहीं, यहाँ पे आप लोगों को पांच प्रश्नों को उत्तर देना है। तो देखिए मैं क्वेश्चन दिखाना चाहता हूँ जो previous year में पूछा गया। क्वेश्चन नंबर दो, शिक्षा के दृष्टिकोण से अधिगम को परिभाषित करें। फ्रेंड्स अधिगम क्या है इसके बारे में आप लोग को लिखना है। तो अधिगम मैं आप लोग को शॉर्टकट में बता देता हूँ। देखिए अधिगम, अधिगम का सिंपल अर्थ होता है, देखिए अधिगम, अधिगम का अर्थ होता है लर्निंग। क्या होता है फ्रेंड, इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं लर्निंग। लर्निंग यानी होता है सीखना, यानी सीखना ही हम लोग बोलते हैं अधिगम। यानी ये एक अस्थायी परिवर्तन है, ये एक अस्थायी परिवर्तन है फ्रेंड्स जो अपने व्यवहार, ध्यान दीजिएगा, अपने व्यवहार में या फिर प्रशिक्षण में, प्रशिक्षण में या फिर अभ्यास से, यानी कि देखिए अधिगम जो होता है ना वह अभ्यास, प्रशिक्षण और व्यवहार में, में स्थायी परिवर्तन से आता है। इससे हमेशा ध्यान रखिए, ये तीनों का कॉम्बिनेशन को ही अधिगम कहते हैं। क्लियर फ्रेंड्स, और इसके बारे में आप लोग को पूरा लिखना होगा। क्लियर है। अगला फ्रेंड्स देखिए चिंतन तथा कल्पना में अंतर बताएं, यानी फ्रेंड्स आप लोगों को थिंकिंग और इमेजिनेशन में अंतर लिखना है। क्लियर है। जब भी अंतर लिखते हैं तो आप लोग को पैराग्राफ करके लिखना है। मान लीजिए यहाँ पे लिखना पड़ेगा चिंतन फ्रेंड्स, और इसके बगल में एक लाइन खींच के आप लोग को यहाँ पे लिखना पड़ेगा कल्पना, आप इसी बारे में लिखिएगा, ठीक है, इसे आप लोग को लिखना पड़ेगा इस टाइप से। नेक्स्ट देख सकते हैं क्या लिख रहा है, give the concept of teaching and learning, यानी फ्रेंड्स आप लोग को बोला ना concept of teaching, teaching and learning के बारे में लिखना है, यानी कि शिक्षण और अधिगम का प्रस्तुत जैसे शिक्षण के लिए क्या क्या इसके बारे में हो सकती है प्रत्यय, यानी शिक्षण के लिए क्या क्या हो सकती है। सबसे पहले आप लोग को शिक्षण के लिए पढ़ोगे होंगे फ्रेंड्स व्याख्यान कौशल होता है, है ना, फिर आप लोग का प्रस्तावना कौशल होता है, ये इस टाइप के बारे में पूरा आप लोग को लिखना पड़ेगा, ठीक है। इंट्रोडक्शन स्किल इसको बोलते हैं, ठीक है, यानी शिक्षण के लिए व्याख्यान कौशल, प्रस्तावना कौशल, ये सारे जो कौशल उस चीज़ के बारे में लिखना पड़ेगा। क्लियर है। तो शिक्षण और अधिगम के बारे में आप लोगों को प्रस्तुत करना है। Next, throw light upon the utilise of insight theory, यानी फ्रेंड्स सूच के सिद्धांत की उपयोगिता पर प्रकाश डालना है, ठीक है। नेक्स्ट, डिफाइन लर्निंग, यानी आप लोगों का लर्निंग क्वेश्चन ही आएगा फिक्स है, तो डिफाइन लर्निंग यानी अधिगम क्या है इसके बारे में लिखना है। क्लियर है। भूलने के विभिन्न कारक क्या है, यानी कि भूलने के विभिन्न कारक क्या है। किसी महान ने क्या कहा, अगर इंसान भूलेगा नहीं तो पागल हो जाए, वो भी सही है फ्रेंड्स। तो आप लोग यहाँ पे लिखना है भूलने के विभिन्न कारक क्या है, तो आप अपने अकॉर्डिंग लिखिएगा, बुक के अकॉर्डिंग देख लीजिए और बाकी Study खुद कीजिए। चिंतन प्रक्रिया के विभिन्न टूल्स क्या है, यानी what are the different tools of the thinking process, ये भी आप लोग को लिखना है फ्रेंड्स। क्लियर है, देख सकते हैं आप लोग। Describe the educational implication of group dynamic, यानी फ्रेंड्स डायनेमिक यानी क्या होता है, प्रोसेस कंटिन्यू चलना है, यानी कि देखिए समूह गतिकी का शैक्षिक महत्व का वर्णन करें, समूह गतिकी के शैक्षिक महत्व का वर्णन करें। अब देखिए फ्रेंड्स ये आपका जो क्वेश्चन था ग्रुप बी का था, क्लियर है। अब आते हैं ग्रुप सी में, तो देखिए इसमें दीर्घ यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे, क्लियर है। किन्हीं चार प्रश्नों को उत्तर देने होंगे और इसमें जो क्वेश्चन होंगे फ्रेंड चार क्वेश्चन, प्रत्येक क्वेश्चन दस मार्क्स के होंगे, क्लियर है। देख सकते हैं इसमें लिख रहा है, क्लियर है। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या लिख रहा है, शिक्षा मनोविज्ञान क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र का वर्णन करें। तो आप लोग को शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में लिखना है, या ठीक है फ्रेंड्स, शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में लिखना है और इसके क्षेत्र के बारे में लिखना है।
क्लियर है? आप लिख सकते हैं शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक सीखने का अनुभव का वर्णन या व्याख्या करता है। क्लियर है? क्योंकि इसके बारे में बहुत सारे वैज्ञानिक ने अपने अपना स्टेटमेंट दिया। या फिर शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक विकास का क्रमबद्ध अध्ययन है, ये भी लिख सकते हैं। या फिर शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षा का विज्ञान है, इस टाइप से आप किसी के भी स्टेटमेंट लिख सकते हैं। अब लिख रहा है शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र का वर्णन करें। सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोग को शिक्षा मनोविज्ञान का डिफिनेशन लिखना है, ये कहाँ से वर्ड्स आया। अब इस ये भी लिख सकते हैं ये वर्ड्स कहाँ से आया, ठीक है। अब आप इसके बारे में पूरा लिखना पड़ेगा, इसके क्षेत्र के बारे में लिखना पड़ेगा। क्लियर फ्रेंड्स, इसका प्रकृति भी लिखना पड़ेगा आप लोग को, इसके बारे में पूरा का पूरा लिखना पड़ेगा। क्षेत्र की बात किया, देखिए मैं आप लोगों को थोड़ा बता देता हूँ ताकि कन्फ्यूजन ना हो। देखिए मान लीजिए इसका क्षेत्र की बात किया रहा, मान लीजिए इसका क्षेत्र की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो क्षेत्र में आप लोगों को क्या करना है, देखिए क्षेत्र को मैं अंडरलाइन करके बता रहा हूँ। सबसे पहले इसका क्षेत्र क्या हो सकता है, अब अभिवृद्धि यानी कि अभिवृद्धि एवं विकास हो सकता है फ्रेंड, जो कि आप लोग सेमेस्टर वन में पढ़े होंगे, वृद्धि एवं विकास, यानी इसका क्षेत्र हो सकता है वृद्धि एवं विकास हो सकता है फ्रेंड्स, बिल्कुल। इसके साथ साथ मानसिक योग्यता, क्योंकि मानसिक योग्यता से हम लोग किसी भी चीज़ का पता करते हैं, तो लिख सकते हैं मानसिक योग्यता एवं उसका मापन। फिर लिख सकते हैं मानसिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य भी काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। उसके साथ साथ समायोजन, मानसिक स्वास्थ्य तथा समायोजन, ठीक है, यानी कि मेंटल हेल्थ एंड एडजस्टमेंट। इसके साथ साथ आप लोग लिख सकते हैं व्यक्तिगत, ध्यान दीजिएगा मैं इसके बारे में पूरा बता रहा हूँ, देखिएगा क्षेत्र के बारे में बता रहा है। इसके साथ साथ आप लोग लिख सकते हैं व्यक्तिगत विभिन्नता, यानी फ्रेंड्स इंडिविजुअल डिफरेंस लिख सकते हैं। मैं कुछ कुछ लिख देता हूँ ताकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो। व्यक्तिगत विभिन्नता भी लिख सकते हैं। फिर आप लोग लिख सकते हैं विशिष्ट बालक, यानी फ्रेंड्स विशिष्ट बालक को बोले तो एक्सेप्शनल चिल्ड्रेन, ठीक है। उसके साथ साथ समूह मनोवैज्ञानिक भी लिख सकते हैं, समूह मनोविज्ञान भी लिख सकते हैं। फिर इसमें देखिए आप लोग इसका क्षेत्र में लिख सकते हैं सीखना भी लिख सकते हैं, यानी इसका एक सीखना भी एक कारक क्षेत्र हो सकता है। क्लियर है फ्रेंड्स। उसके साथ साथ देखिए study of method of study भी लिख सकते हैं, यानी इसका जो होगा ना स्टडी ऑफ मेथड भी हो जाएगा, या फिर मेथड ऑफ स्टडी भी लिख सकते हैं। फिर मेजरमेंट एंड इवोल्यूशन भी कर सकते हैं, यानी कि देखिए शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत इसके क्षेत्र आप लोगों को दस महीने लगभग बताने का प्रयास किया हूँ। इसमें आप लोग मेजरमेंट और इवोल्यूशन भी लिख सकते हैं, यानी कि फ्रेंड्स मापन, मापन और मूल्यांकन विषय में आप लोग लिख सकते हैं। क्लियर है, तो इस टाइप को आप लोग लिख सकते हैं। फिर से मैं इसके बारे में बोल देता हूँ। देखिए शिक्षा मनोविज्ञान के जो क्षेत्र होते हैं, सबसे पहले मापन लिख दीजिए, मूल्यांकन लिख दीजिए, उसके बाद अध्ययन विधियाँ लिख दीजिए, फिर सीखना लिखिए, समूह वैज्ञानिक लिखिए, व्यक्तिगत विभिन्नता लिखिए, यानी आप जितने देखते हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट लिख दीजिए। क्लियर है, और इसके बाद पूरा फिर डिस्कस कर दीजिए। आपको ये दस मार्क्स का, इसलिए मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा बताया हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। आपको फिर इसमें लिखना सीखना क्या होता है, सिखाना क्या, लर्नर का फुल फॉर्म क्या होता है, ये सभी आप लोग को लिखना पड़ेगा इसमें, ठीक है। किसको सिखा रहे हैं, क्या सिखा रहे हैं, ये सभी चीज़ बारे में आपको लिखना है। Next, explain in detail the, क्या लिख रहा है friends, Thorndike theory of trial and error with the educational implication, यानी फ्रेंड्स थॉर्नडाइक द्वारा, देखिए क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है फ्रेंड्स, क्या लिखा, थॉर्नडाइक द्वारा प्रतिपादित सीखने के प्रयत्न एवं भूल सिद्धांत को व्याख्या करें। यानी फ्रेंड्स यहाँ से क्वेश्चन आप लोग निकाल सकते हैं। देखिए क्वेश्चन आएगा भूल सिद्धांत किसने दिया, तो थॉर्नडाइक ने दिया। भूल सिद्धांत किसने दिया फ्रेंड्स, थॉर्नडाइक ने किया। क्लियर है, अब इसके बारे में आप लोग इसका सिद्धांत पूरा लिखना है। क्लियर है, नेक्स्ट, डिफाइन मोटिवेशन, यानी फ्रेंड्स मोटिवेशन क्या होता है, यानी क्वेश्चन ये बोल रहा है आप लोग के लिए मोटिवेशन क्या होता है। तो मैं इसके बारे में कुछ वर्ड्स बता देता हूँ ताकि आप लोगों को कहीं ना कहीं कुछ फ़ायदा हो जाए या फिर एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंस है, इसलिए मैं कुछ बता। देखिए सबसे पहले बोला डिफाइन मोटिवेशन। सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग ये जानना चाहेंगे मोटिवेशन होता क्या है, मोटिवेशन क्या होता है, what do mean by motivation. Friends मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए मोटिवेशन एक इंग्लिश वर्ड है, मोटिवेशन एक इंग्लिश वर्ड है, ठीक है, जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा से हुआ, जिसका अर्थ होता है मोशन। मोशन का अर्थ क्या होता है फ्रेंड्स, गति करना। क्या होता है फ्रेंड्स, गति करना। अर्थात देखिए अभिप्रेरणा एक प्रकार का आंतरिक बल है जो व्यक्ति को लक्ष्य की ओर ले जाता है, जो व्यक्ति को लक्ष्य की ओर ले जाता है, ये भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। या फिर लक्ष्य प्राप्ति के लिए, या फिर फ्रेंड्स लिख सकते हैं आप लोग लक्ष्य प्राप्ति के लिए, लक्ष्य प्राप्ति के लिए जो लक्ष्य प्राप्ति के लिए जो आंतरिक बल उत्पन्न होता है, लक्ष्य प्राप्ति के लिए जो आंतरिक बल उत्पन्न होता है फ्रेंड्स, उसे हम लोग अभिप्रेरणा कह सकते हैं। यानी फ्रेंड्स हमें कुछ करना है, यानी हमें टीचर बनना है, तो ये हमारे लक्ष्य अंदर से आ रहा है, अब उसके लिए जितना वर्क कर रहे हैं ये हमारे लिए मोटिवेशन हो सकता है। क्लियर है? तो ये मोटिवेशन इंसान के अंदर ही होता है, अंदर ही होता है। क्लियर है, ठीक है। और अंदर वो होता है लेकिन उसे हम लोग बाहर एफर्ट्स के रूप में बदलते हैं, ठीक है। इसलिए किसी ने, किसी खास ने क्या बोला, don't thinks about to result, don't thinks about result, thinks about efforts, यानी आपको एफर्ट्स पे जोर लगाना चाहिए ना कि रिजल्ट पर। ये किसी का कहना था तो मैं बता रहा हूँ। तो यह लक्ष्य की ओर ले आता है फ्रेंड्स, ठीक है। सीखना एक अधिगम है, ठीक है, इसे ध्यान में रखिएगा। जोश या जुनून को भी अभिप्रेरणा कह सकते हैं। देखिए सीखना भी एक अधिगम होगा, जोश या जुनून भी होगा, उसे भी हम लोग अधिगम कह सकते हैं, या फिर सॉरी अभिप्रेरणा कह सकते हैं। क्लियर। और जो अधिगम जो होता है, अधिगम का मेन देखिए अधिगम का सबसे बड़ा रूप ही होता है अभिप्रेरणा, यानी अधिगम जो होता है फ्रेंड्स, अधिगम का सबसे बड़ा रूप ही होता है तुम्हारा प्रेरणा, अभिप्रेरणा, ठीक है। तो इसके बारे में बहुत सारे वैज्ञानिक ने अपने वर्ड्स भी लिखे हैं, ठीक है। अब देखिए शिक्षण तथा अधिगम को प्रभावित करने वाले तथ्यों का वर्णन करें। फ्रेंड्स इसमें ये लिख रहा, शिक्षण तथा अधिगम को प्रभावित करने वाले तत्वों का वर्णन करना है। तो यानी जो अधिगम को प्रभावित करता है उसके बारे में आप लोग को पूरा का पूरा लिखना है। जैसे जन्मजात, देखिए मैं आप लोग कुछ कुछ बता देता हूँ ताकि आप लोग के लिए इंपॉर्टेंस हो सके। देखिए आप लोग लिख सकते हैं जन्मजात हो सकते हैं, देखिए इसके मूल प्रवृत्ति में जन्मजात ले सकते हैं, सार्वभौमिक विकास लिख सकते हैं, मूल प्रवृत्ति लिख सकते हैं, अचेतन मन लिख सकते हैं, ये सारी चीज़ आप लोग इसमें लिख सकते हैं। क्लियर फ्रेंड्स। अब देखिए शिक्षण के लिए जो प्रभावित करते हैं उसके लिए देखिए सबसे पहले देखिए इसके लिए आप लोग तीन चार वर्ड्स आप लोग खुद जोड़ से जोड़ सकते हैं अधिगम के बारे में, ठीक है। जब आप Study कीजिएगा बुक ना तो उसमें सब चीज़ लिखा होगा, ठीक है। अब बोलेगा ना स्रोत क्या हो सकता है, देखिए अभिप्रेरणा के स्रोत क्या हो सकते हैं, तो सबसे पहले इसके लिए स्रोत होना चाहिए फ्रेंड्स आवश्यकता यानी नीड। अभिप्रेरणा का स्रोत होना चाहिए फ्रेंड्स आपका आवश्यकता यानी नीड क्या होता है, क्लियर है। उसके साथ चालक, यानी देखिए अगर हम कोई चीज़ को करें यानी चालक हम हो गए, यानी चालक हो गया फ्रेंड्स। उसके बाद प्रोत्साहन, यानी कि प्रोत्साहन यानी कि उद्दीमक कहते हैं इसे, क्लियर, प्रोत्साहन होना चाहिए। उसके बाद फ्रेंड्स अभिप्रेरक, अभिप्रेरक, क्लियर है। अब देखिए ध्यान रखिएगा आप लोग, प्रोत्साहन और आवश्यकता के बीच में, प्रोत्साहन और आवश्यकता के बीच में जो आता है उसे हम लोग बोलते हैं चालक, क्लियर है। तो इसे आप लोग कर सकते हैं। अभिप्रेरित व्यक्ति में ऊर्जा परिवर्तन लाती है, तो इतना मैंने बताने का प्रयास किया फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट Explain the importance of projective technique in measuring personality of students, यानी कि व्यक्तित्व मापन में प्रक्षेप विधि का महत्व लिखे। यानी फ्रेंड्स देखिए आप लोग को व्यक्तित्व मापने के बारे में लिखना है, पर्सनालिटी क्या होता है, what do mean personality, तो पर्सनालिटी के बारे में इसमें लिखना है। अगर होगा जरूरत तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए, इसके बारे में मैं कुछ कुछ बता दूंगा, ठीक है friends. Next, what is the nature of intelligence, discuss two factors theory of intelligence. यानी फ्रेंड्स आप लोग को बोला, देखिए आप लोग का पहला चैप्टर ही होगा वृद्धि और विकास में अंतर लिखे। तो फ्रेंड्स इसमें क्वेश्चन क्या लिख रहा है, देखिए क्या लिख रहा है फ्रेंड्स, बुद्धि का स्वरूप क्या है, बुद्धि का स्वरूप क्या है, बुद्धि के दो खंडों की व्याख्या करें। यानी फ्रेंड्स काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। देखिए बुद्धि का स्वरूप क्या है, तो देखिए सबसे पहले याद रखिए, सबसे पहले देखिए हम लोग बुद्धि के बारे में आप लोगों को पढ़ना है। बुद्धि का अर्थ होता है बढ़ना, बुद्धि, बुद्धि का अर्थ क्या होता है फ्रेंड्स, बढ़ना, ठीक है। सिंपल वे में याद रखिए, बुद्धि का अर्थ होता है बढ़ना, यानी कि कोशिकाओं में बढ़ोतरी को, कोशिकाओं में बढ़ोतरी को हम लोग वृद्धि कह सकते हैं, ठीक है। क्लियर है फ्रेंड्स। आप इसके बारे में पूरा शरीर, स्वरूप लिखना है, चाहे शारीरिक स्वरूप पे कुछ भी लिख सकते हैं आप, ठीक है। जो आप लोग पढ़े हुए गहन Study किए होंगे उसी को लिखना है, क्लियर है। फ्रैंक ने तो ये बोला था प्रत्येक व्यक्ति की जीवन यात्रा एक चौड़ा मार्ग है जिस पर प्रत्येक व्यक्ति का चलना पड़ता है, क्लियर है फ्रेंड्स। तो इसे आप लोग खुद लिख सकते हैं, आपके खुद लिखना है इसके बारे में, क्लियर है। अब देखिए ये क्या लिख रहा है फ्रेंड्स, देखिए अब सृजनता का मुख्य पहचान क्या है, यानी कि देखिए what is the main identify of creativity, यानी कि देखिए सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ गया, यानी क्रिएटिविटी का मुख्य पहचान क्या है, क्रिएटिविटी का। तो आप लोगों को इसके हम देखिए क्रिएटिविटी का अर्थ क्या होता है, वास्तविकता होता है, यानी इसमें हो जाएगा new creation. Clear friends, creativity वास्तविकता। निम्न कौन सी ग्रंथि व्यक्तित्व को प्रभावित नहीं करती, देखिए यानी बायोलॉजी क्वेश्चन है, कौन सी ग्रंथि व्यक्ति पर्सनालिटी को प्रभावित नहीं करती। देखिए सबसे पहले पिट्यूटरी ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्रंथि तो होगा ही क्योंकि मेन होता ही है। एड्रिनल ग्रंथि, इससे बोलते हैं जागो और उड़ो। पेनियल ग्रंथि, इसमें गल ग्रंथि नहीं होगा, इसमें इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स, देखिए इस क्या क्वेश्चन देखिए, कौन सी ग्रंथि व्यक्तित्व को प्रभावित नहीं करती, इसमें गल ग्रंथि होगा, थायराइड ग्रंथि, क्लियर है, ये होगा आपका आंसर, ठीक है। Next, theory of operants conditioning is given by, यानी कि प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया, इसे आप लोगों को बुक में Study करना पड़ेगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट, मोस्ले के पिरामिड पद क्या है, मोस्ले के पिरामिड पद क्या है, ये आप लोग को लिखना है, आप लोग गाना Study कीजिए पता चल जाएगा। Cognitive theory belongs to the school of psychology and cognitive psychologist, यानी संज्ञानात्मक सिद्धांत मनोविज्ञान और संज्ञानात्मक मनोविज्ञान के स्कूल से संबंधित है, ये खुद लिखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट, शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र क्या है, ये क्वेश्चन आप लोग का, ठीक है। देखिए मैस्ले के सिद्धांत की व्याख्या उसकी उपयोगिता के साथ करें, मैस्ले के बारे में। Next, discuss some of the reasonable technique adopted by teacher in motivating children in classroom, यानी बालकों को कक्षा में शिक्षक द्वारा अभिप्रेरित करने के कुछ तर्कसंगत उपायों को लिखें। नेक्स्ट लिख रहा फ्रेंड्स, देखिए देखिए स्मृति के विभिन्न प्रकार क्या है तथा उसके विकास के क्या तरीका है, ठीक है। What is the different types of study of develop memory.
ये फ्रेंड्स हमारा लास्ट क्वेश्चन था। तो इस प्रकार मैंने फ्रेंड्स आप लोग के जो क्वेश्चन लाया था काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। इस टाइप से आप लोग previous year question देख के आगे का प्रिपरेशन कर सकते हैं। क्लियर है? तो ये learning and teaching का क्वेश्चन था जो काफ़ी महत्वपूर्ण था। तो चलिए कैसा लगा फ्रेंड्स, आप लोग पल पल से जुड़ी रहने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिए, move on study. Clear friends, thank you so much.